हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ तुलिका और COOK_WITH_TULIKA में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूँ झटपट से बनने वाली छोले की रेसिपी। और फेस्टिव सीजन आ रहा है तो इसमें बहुत सारे डिशेस बनाने रहते हैं, तो आप झटपट से ये रेसिपी बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लगभग 250 ग्राम काबुली चना लिया है और जिसे मैंने पूरी रात सोक कर लिया था। अब मैंने इसे एक प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र किया है और इसे फुलाते समय ही मैंने इसमें थोड़ा सा सोडा डाल दिया था, जिससे जब चना बनेगा तो काफ़ी जल्दी पक जाएगा। फिर मैंने इसमें प्याज और टमाटर डाला है। तो यहाँ मैंने चार मीडियम साइज़ के प्याज, दो टमाटर लिए हैं, जिसे मैंने रफली काट करके इसमें डाल दिया है। ये बनने में बिल्कुल दस मिनट लगेंगे। तो इस तरह से मैंने सारे प्याज और टमाटर को इस कुकर में ट्रांसफ़र कर दिया है। अब मैंने कुछ गरम मसाले और खड़े मसाले लिए हैं। तो यहाँ मैंने एक लाल मिर्च, तेज़पत्ता, जीरा, काली मिर्च, लौंग, बड़ी इलायची, छोटी इलायची लिया है, एक चम्मच जिंजर गार्लिक का पेस्ट और कुछ मसाले। तो इसमें धनिया, जीरा, सौंफ, गरम मसाला, लाल मिर्च और हल्दी पाउडर है। इन सभी को भी हमें इसमें डाल देना है। अब इसमें हम तेल डालेंगे। तो यहाँ मैंने मस्टर्ड ऑयल डाला है, लगभग तीन चार चम्मच मैंने डाला है। अब स्वादानुसार इसमें नमक ऐड किया है। फिर इसमें मैंने एक चम्मच घी डाला है, जिससे छोला का जो टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा हो जाएगा। अब मैंने इसमें एक ग्लास पानी डाला है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा, फिर इसमें अगर लगेगा हमें कि और पानी की ज़रूरत है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करूँगी। तो मुझे लग रहा है कि इसमें और पानी की ज़रूरत है, तो मैंने इसमें लगभग एक गिलास पानी और ऐड किया है। अब मैं इसे अच्छी तरह से फिर से एक बार मिक्स कर दूँगी और फिर इसका ढक्कन लगाकर एक सीटी आने के बाद पंद्रह मिनट के लिए इसे सीम आंच पर छोड़ देना है और पंद्रह मिनट में ये बिल्कुल अच्छी तरह से पक जाएगा। तो I hope आज की ये रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। तो इस रक्षाबंधन आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और रक्षाबंधन पर हमें ढेर सारे पकवान बनाने रहते हैं, तो आप इस तरह से झटपट से छोला बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ इसमें एक सीटी दे दिया है। फिर मैंने इसे गैस को कम कर दिया था और इसे पंद्रह मिनट तक पकने दिया है। पंद्रह मिनट के बाद जब इस कुकर का पूरा सीटी निकल जाएगा, फिर हम इसको खोलेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी तरह से छोला जो है वो पक गया है और ये अच्छी तरह से मिक्स भी हो चुका है। और मैंने इसे एक दो बार करछिल चला करके जो प्याज और टमाटर के टुकड़े हैं उसे अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। इस तरह से हमारा जो ग्रेवी है वो थोड़ा सा गाढ़ा भी हो जाएगा। तो देखिए कितना टेस्टी सा छोला बनकर तैयार है। आप इसे चावल, रोटी, पूड़ी किसी भी चीज़ के साथ खाएं, ये काफ़ी टेस्टी लगेंगे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बनाइए, खाइए और इन्जॉय करिए। हैप्पी रक्षाबंधन आप सभी को।